जै मातादी आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आने वाले अगले 22 दिनों के बारे में याने की 13 अक्टूबर से 3 नवंबर तक ग्रहों की चाल किस तरह से बनेगी और आपकी राशी पर, देश दुनिया पर, व्यापार कारोबार पर इसका क्या परभाव पड़ेगा बात करेंगे अगले 22 दिनों में होने वाले बड़े फेर बदल के बारे में विस्तार से जानेंगे बाजार के हालात घटा बड़ी, मंदी तेजी तो दोस्तों बहुत ही खास जानकारी आज मैं आपको देने बाला हूँ इसलिए आप सभी से मेरा निवेदन है कि पूरी जानकारी के लिए वीडियो पूरा जरूर देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और जैम आतादी लिख दें दोस्तों तीन मिनट का वीडियो है किरिप्या अन तक बने रहें नहीं तो अपनी राशी से जुड़ी बहुत खास जानकारी आप मिस कर देंगे त्योहारों का सीजन शुरू होने वाला है इसलिए भी ये जानकारी बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है चलिए शुरूआत करते हैं दोस्तों अगले 22 तिनों में चार बड़े बदलाव गोचर में होने वाले हैं जिसमें पहला बदलाव 13 अक्टूबर को तुला राशी में बुद्ध के वक्री होने के साथ ही आपकी राशी पर इसके शुब अशुब परभाव दिखाई देने लगेंगे विस्तार से जानेंगे पहले बात करेंगे शुब परभाव की फिर अशुब परभाव की चलिए शुरू करते हैं बुद के तुला राशी में वक्री होने से शुब प्रभाव ये पढ़ने वाले हैं कि इस समय में आपकी राशी के स्वामी मंगल देव की अश्टम द्रिष्टी वक्री बुद पर पढ़ने वाली है वक्री मंगल की द्रिष्टी वक्री बुद पर और साथ ही मारगी शनी की दस्वी द्रिष्टी भी वक्री बुद पर रहेगी जिस वज़े से 13 अक्टूबर से 17 अक्टूबर तक शेयर बाजार वाइदा बाजार में तेजी शुरू हो जाएगी और 17 अक्टूबर से सूर्य भी तुलाराशी में प्रवेश करेंगे और वक्री बुध के साथ मेल करेंगे वक्री मंगल और मारगी शनी की द्रिष्टी सूर्य वे वक्री बुध पर पढ़ने से जोरदार भ्यंकरतेजी जबरदस्त उचाल 17 वे 18 अक्टूबर को देखने को मि इसलिए इस समय में आपको लाब उठाना चाहिए हर तरह के काम में व्यापार में नोकरी के शेत्र में आगे बढ़ने और सफल होने के रास्ते खुलते हुए दिखाई देंगे तिजोरिया भरेंगी शेयर सटे लोटरी में बड़ा प्रोफिट मिलेगा व्यापार में मोके को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए दोस्तों 19 अक्टूबर से 3 नवंबर तक इन दिनों में 3 बड़े बदलाब होंगे कौन से बदलाब होंगे और आपकी राशी पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा इस बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए मैं अलग से व वेदन है कि उन वीडियोस को भी जरूर देखें चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल के बटन को दबा दें ताकि वीडियोस अपलोड होते ही नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके अब बात करते हैं अशुप परभाव की दोस्तों अशुप परभाव इस समय में ये पढ अबधानी रखें अपने भेद किसी को ना दें गुप्त शत्रों से भी अलर्ट रहें नए लोगों पर एकदम से भरोसा ना करें नहीं तो वाद विवाद भी हो सकते हैं तो दोस्तों आज आपको जानकारी दी 13 अक्टूबर से 18 अक्टूबर तक बाजार का हाल कैसा और 13 अक्टूबर से 3 अक्टूबर तक आप पर वक्री बुद्ध का क्या प्रभाव पड़ेगा आने वाली अगली वीडियो में आपको आगे की जानकारी देंगे अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक वे शेयर जरूर करें और जैम आतादी ज